चलिए दोस्तों, स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं अपनी ब्लॉग या वेबसाइट बनाकर किस तरह से आप घर बैठे पैसे कमा सकते हैं। इसका सबसे पहले लाइव दिखाने वाला हूं किस तरह से आप अपनी वेबसाइट को गूगल एडसेंस से कनेक्ट करके और आसानी से घर बैठे 20 या पच्चीस हज़ार रुपये आसानी से कमा सकते हैं। तो इसका यहाँ पर मैं आपको गूगल एडसेंस में जाकर लाइव दिखाने वाला हूँ। इसके बाद मैं बताने वाला हूँ किस तरह से अपनी आप खुद की अपनी वेबसाइट बना सकते हैं और उस वेबसाइट को आसानी से गूगल एडसेंस से कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है वो इस वीडियो के माध्यम से बताने। सबसे पहले आप इसका प्रूफ देख सकते हैं। मेरी अपनी जो वेबसाइट है, दो वेबसाइट है, उनका मैं चार बार पेमेंट ले चुका हूं अभी तक। तो यहाँ पर जो मेरा फर्स्ट पेमेंट आया था एक सौ चार डॉलर का, इसके अलावा जो दूसरा पेमेंट आया था वन फिफ्टी एट डॉलर का, मतलब एक सौ अट्ठावन डॉलर का। इसके बाद जो थर्ड पेमेंट आया था एक सौ अट्ठाईस डॉलर का। तो यहाँ पर तीन चार पेमेंट मैं आसानी से ले चुका हूँ। अभी जो मेरा मेन बैलेंस है पिछले महीने का एट्टी टू डॉलर है। तो यहाँ पर आसान है पैसा कमाना वेबसाइट से, लेकिन वेबसाइट कैसे बनाएं और किस तरह से अपनी वेबसाइट को गूगल में रैंक कराएं, इसको मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप वेबसाइट बनाने का आसान तरीका, जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये मैं पहले से ही मेरी एक वेबसाइट है Hindi trick dot X Y Z, ये वेबसाइट मैंने बनाई हुई है। और यहाँ पर ये देख सकते हैं ये एडवर्टाइज रन हो रहे हैं, ये गूगल एडसेंस के एडवर्टाइज हैं। इसके अलावा मेरी एक और वेबसाइट है, वो भी पहले से ही गूगल एडसेंस से अप्रूव्ड है। तो उन दोनों वेबसाइट पर मेरे गूगल एडसेंस के एडवर्टाइज रन कर रहे हैं। तो इनका जो एडवर्टाइज का हमें जो रेवेन्यू है वो हमें जनरेट होता है, वो सीधे हमारी गूगल एडसेंस में प्लस हो जाता है और महीने की 21 तारीख को ये पेमेंट हो जाता है। तो यहाँ पर अब बात करने वाले हैं किस तरह से हम हमारी वेबसाइट खुद की बना सकते हैं, बनाने के बाद उसे गूगल एडसेंस से कनेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल में जाना है और आप फ्री में वेबसाइट बना सकते हैं। तो ब्लॉगर डॉट कॉम पर आप आसानी से फ्री में वेबसाइट बना सकते हैं। तो मैं चलता हूँ अपने यहाँ पर ब्लॉगर डॉट कॉम पर किस तरह से हम वेबसाइट बना सकते हैं ब्लॉगर के थ्रू। तो यहाँ पर आपको आ जाना है, आपको सबसे पहले साइन अप करना है। अपनी ईमेल आईडी के थ्रू आप आसानी से साइन अप कर सकते हैं। साइन अप करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। यहाँ पर जो थ्री डॉट दिया गया है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अपना जो डोमेन नेम है यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट कैसे करेंगे मैं इसका भी आपको बता देता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करता हूँ और ये प्लस के आइकॉन पर भी एक बार फिर से क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं न्यू ब्लॉग पर हमें क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपना जो वेबसाइट का यहाँ पर आपको नेम देना है। नेम देने के बाद तो यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना और अपना जो डोमेन है यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। ध्यान रहे ये ब्लॉग स्पॉट डोमेन है, आपको आप चाहे तो इसे कस्टम डोमेन भी ले सकते हैं, वो अलग से आपको परचेज करना होगा। तो यहाँ पर पोस्ट किस तरह से क्रिएट करें मैं इसको अभी मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको आ जाना है, प्लस के आइकॉन पर क्लिक करने के बाद न्यू पोस्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर सबसे पहले अपना टाइटल जो ऊपर हेडिंग में दिया गया है टाइटल देना है और इस तरह से आपको पोस्ट क्रिएट करनी है। सब हेडिंग हेडिंग वगैरह यहाँ पर सारी चीज़ों को आपको अच्छी तरह से फिल करना है। इमेज को भी यहाँ पर अल्टर टैग, टाइटल टैग यहाँ पर आपको देना है। इसके अलावा यहाँ पर आप लेवल दे सकते हैं और परमालिंक भी यहाँ पर आप क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर सर्च डिस्क्रिप्शन भी यहाँ से देख सक दे सकते हैं। लेकिन आपको एक चीज़ मेन यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो आप आर्टिकल क्रिएट करते हैं तो वो आपका खुद का आर्टिकल होना चाहिए, खुद से लिखा हुआ होना चाहिए, ना किसी की कॉपी पेस्ट ही आपको बिल्कुल नहीं करनी है। और हो सके तो आप अगर फर्स्ट बार blogging कर रहे हैं तो अपना खुद का ही इमेज क्रिएट करें या किसी को मॉडिफाई करके इमेज को आप यहाँ से लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं अर्निंग पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर अपने जो एडसेंस का ऐड है यहाँ से आप डिज़ाइन कर सकते हैं और उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप आसानी से घर बैठे एक website बना सकते हैं। website बनाने के बाद गूगल एडसेंस से कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी नहीं आता किस तरह से हम गूगल एडसेंस से कनेक्ट करो website बनाएं, तो इसकी मैं आपको पूरी वीडियो बना दूंगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब जरूर कर देना।